खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीज़े पाकिसान हाई कमिशन के सामने सिक समुदाय के लोग इकठा हुए और उन्होंने उस घटना का विरोध किया जहां ननकाना साहिब गुरुद्वारे पर पत्थर बाजी की गई थी दिल्ली में विरोध प्रदशन किया है सिक कम्यूनिटी ने ननकाना साहिब पर हमला किया था लोगों ने और अतना ही नहीं एक शक्स बकायदा कैमरे पर ये कहते वो दिखाए दे रहा है कि इसका नाम हम बदल देंगे और दिल्ली में पाकिस्तानी उचायोग के बाहर सिक समुदाय ने प्रदशन किया है और जिस जगा ये विरोध प्रदशन हुआ हमारे समदाता प्रफुल शिवास्तव कि ये रिपोर्ट देखिए चुकरवार को पाकिस्तान में श्रणकाना साहिब गुर्दवारे पर हमले और नामजली की धंकी के बाद आज दिल्ली गुर्दवारा प्रबंदा कमीटी इस बात को लेकर पाकिस्तान दूतावास के बाहर प्रदर्शन केरने यहां पहुँची है ये चानक के पूरी से यहां पर पुलिस ने वेरिगेटिंग कर दी है आगे दूतावास से जाने की धारत नहीं है यहां पर जो दिल्ली गुर्दवारा प्रबंदग कमीटी है उसकी तरफ से जो कुछ शुक्रवार का हुआ उसके विरोध में यहां पर मार्श निकला जा रहा है और यह दवाम ल है यहां पर पहुंचे हैं और में पुनिद्व देने की बात कर रहा है तो फिलाल दिल्ली सिक्वर्दवार प्रबंदग कमीटी की तरफ से यहां पर मार्श चिए जारा है हालकि पाकिस्तान हाय कमिशन की तरफ निचानी नहीं दिया गया है बीच में ही पुलिस ने यहां कर दी है और बड़ी संख्या में पर तैनात की आगे है ताकि पाकिस्तान जुतावास तक नहां पहुंचा जाए तो फिलाल जो शुक्रवार को निकाना साथ गुड़द्वारे में हुआ उसका अब यहां दिल्यू में देखे और आब आपको सुनवाते हैं कि इस प्रोटेस् पर मंजिंदर सिर्साने क्या काना साथ यू शुट कम आओ और प्रूम इस में चुट अज़ फुर्व पर उत्ड़ प्रूम इस अज़ नोगोड़वार निकाना साथ यस्टेडेशित्या अज हम यह में मेंडम लेकर अभी पाकिस्तान के हाई कमिशन को मिर रहे हैं पाकिस्तान ने जो किया वो बहुत ही निंदनिया है पाकिस्तान के इमराइन खान का मूं बंद रहना पाकिस्तान के इमराइन खान के परदान मंतरी द्वारा जो मनौर्टिसकलियतों के उपर हमला हुआ है हमारे सबसे प्वितरस्तान को बदल कर मस्जिर बनाने की धंकी दी गई है ननकाना साब के नाम को बदलने की धंकी दी गई है और यहां तक पाकिस्तान से सिखों को बाहर निकालने की जो धंकी दी गई है उसको हम जहां कड़े शब्दों में निंदा करते हैं वहीं हम स्ट्रॉंगली उस से डरने वाले नहीं और हम यह भी बताना चाहते हैं पैकिस्तान को कि वही ननकांअ साफ जहां पर कल बात हुई बात नहीं से थाखाने का चुड़वाने कने के लिए महन्तों से हमने 200 से जादा लोगों की शाध दिए हम लोगों की जान अपनी जान हम ये भी बताना चाहते हैं, हम ये भी बताना चाहते हैं, हमें उन सांपों के सिर कुचलने आते हैं, जो सिर हमारी तरफ फंडा निकाल कर निकलते हैं, हम उन सिरों को कुचलना भी हमें आता है, हमने ये जो जलम हमारे को उन्होंने करने की कोशिश किये, दुनिया बरका कोई भी इसे कि जुल्म को बरदाश नहीं कर सकता हम यह भी मांग करते हैं कॉंग्रेस से कॉंग्रेस माफी मांगे जो कल कॉंग्रेस ने स्टेट्मेंट दी कि वहां पे कोई जगड़ा हुआ ही नहीं गुर्दवारे पे हमला हुआ ही नहीं यह जूटी तो अकाली दलके मंजिंदर सिंग सिर्सा उन्होंने साफ कहा है कि इस तरह का जो पाकिस्तान में वाक्या हुआ है बिलकुल भी बरदाश नहीं किया जाएगा उधर केंद्रिय मंत्री हर्दी पुरी ने ननकाना साहिब हमले की नंदा की है उनका कहना है कि पाकिस्तान में स्टोन पिल्टिंग और डेसेक्रेशन अगेंस्ट थे होली सीक श्राइन गुर्द्वारा नंकाना साहिब जी अनी प्रूफ वर नीड़ेड बाउट पाकिस्तान दिस इंसिदेंट आफ्र फ्राइडे प्रेश येस्टेडे़ प्रवाइड दैट प्रूफ उदर नंकाना साहिब को लेकर राहूल गांधी ने भी ट्वीट किया है राहूल गांधी ने इसके निंदा की है और कहा है कि ऐसा करना ठीक नहीं क्या ट्वीट किया राहूल ने आपको दिखा रहे हैं नंकाना साहिब पर हुआ हमला निंदनिये हैं हर तरफ इसकी निंदा ग्या तुपाय है प्रियंका गांधी आपके लिए ये सुबूत काफी है या और चाहिए दिल्ले के मुखे मंतरी अर्विन केजरीवाल ने भी ट्वीट किया है केजरीवाल ने क्या आपने ट्वीट में लिखा है वो भी आपको दिखाते हैं पाकिस्तान में ननकाना साहिब पर हुआ हमला एक बेहत काईराना और शर्मनाक घटना है ननकाना साहिब करोडों लोगों की आस्था का केंद्र है वहां रहने वाले सिक भाईयों का उत्पीडन बरदाश नहीं हो सकता पाकिस्तान सक्त कदम उठाए और मुझरिमों को सजा दे